जय श्री राम भक्तों भक्तों स्वागत है आपका हमारा चैनल Dev Vaani में। भक्तों, आपको हमारी kathaye कैसी लगती हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। भक्तों, हमारी कथाओं को लाइक अधिक से अधिक करें, इन्हें शेयर करें और हमारे चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें। भक्तों, आपसे एक गुजारिश है, हमें Instagram पर फॉलो करें जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कथा।
जय श्री राम भक्तों, सवालों की श्रृंखला में आप सबका स्वागत है। आज का प्रश्न है, महाकुंभ कितने वर्षों पश्चात आता है? अपने उत्तर वीडियो में कमेंट करके अवश्य दें। चलिए आज की कथा श्रवण करते हैं। आज की कथा है एक मोची और कुंभ मेला तथा उसकी गर्भवती पत्नी। आइए कथा श्रवण करें। बहुत समय पहले की बात है, किसी नगर में एक संत रहते थे जो बहुत ही पुण्यात्मा थे। उन संत को सुबह सुबह सपना आया। सपने में सब तीर्थों में चर्चा चल रही थी कि इस कुंभ के मेले में सबसे अधिक किसने पुण्य अर्जित किया है। सभी कुंभ आपस में यही वार्तालाप कर रहे थे। उसमें से श्री प्रयाग जी ने कहा, सबसे अधिक पुण्य तो दीनू मोची को ही मिला है। मां गंगा ने कहा, लेकिन दीनू मोची तो गंगा में स्नान करने आया ही नहीं, फिर उसे कैसे पुण्य प्राप्त हो सकता है? आप जरा विचार करें। देव प्रयाग जी ने कहा, हाँ, वो यहाँ भी नहीं आया था। रुद्र प्रयाग जी ने भी कहा, हाँ, इधर भी नहीं आया था। फिर प्रयागराज जी ने कहा, लेकिन फिर भी इस कुंभ के मेले में जो कुंभ स्नान है उसमें से सबसे अधिक पुण्य दीनू मोची को ही मिला है। सब तीर्थों ने प्रयागराज से पूछा, दीनू मोची किधर रहता है और क्या करता है? श्री प्रयागराज जी ने कहा, वह दीनू मोची जूते की सिलाई करता है और दक्षिण प्रदेश में एक गांव में रहता है। इतना स्वप्न देखकर वो संत नींद से जाग गए और मन ही मन सोचने लगे कि क्या यह भ्रांति है या फिर सत्य है। उन्हें इस स्वप्न को सोचकर कुछ समझ नहीं आ रहा था। उन्होंने सोचा, सुबह प्रातः में सपना अधिकतर सच्चे ही होते हैं, लेकिन उन संत ने इसकी खोजबीन करने की सोची। दोस्तों, जो जीवन मुक्त संत महापुरुष होते हैं वो निश्चय के बड़े ही पक्के होते हैं। और फिर वह संत चल पड़े दक्षिण दिशा के उस गांव की ओर। स्वप्न को याद करते और किसी किसी को पूछते पूछते वो उस गांव में पहुंच ही गए। जब गांव में उन्होंने दीनू मोची के बारे में पूछा तो उनको दीनू मोची मिल ही गया। संत के सपने की बात सच निकली। वो संत उस दीनू मोची से मिलने गए।
दीनू मोची संत को देखकर बहुत ही भाव विभोर हो गया और कहा, महाराज, आप मेरे घर पर, मैं तो जाति से शूद्र हूँ, हमसे तो लोग दूर दूर रहते हैं और आप संत होकर मेरे पास आए हैं। आपकी बड़ी कृपा है मेरे प्रभु। मेरा तो चमड़े का धंधा है, मैं वर्ण से शूद्र हूँ और अब तो उम्र से भी लाचार हो गया हूँ, बुद्धि और विद्या से अनपढ़ हूँ। मेरा सौभाग्य है कि आप मेरे घर पधारें। संत ने कहा, हाँ, मुझे एक स्वप्न आया था, उसी कारण मैं यहाँ आया और संत तो सब में उसी प्रभु को देखते हैं, इसलिए हमें किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं है किसी के घर जाने में और उनसे मिलने में। आप निसंकोच हो जाएं। संत जी ने कहा, आपसे एक प्रश्न था कि आप कभी कुंभ मेले में गए हो और इतना सारा पुण्य आपको कैसे मिला? दीनू मोची बोला, नहीं महाराज, मैं कभी भी कुंभ के मेले में नहीं गया, पर जाने की बहुत ही लालसा थी, इसलिए मैं अपनी आमदनी से रोज कुछ बचत करता रहता था ताकि मैं महाकुंभ जा सकूं। इस प्रकार महीने में कुछ रुपया इकट्ठा हो जाता था और बारह महीने में कुंभ जाने लायक और उधर रहने खाने पीने लायक रुपए हो गए थे। इसे देख मैं बहुत प्रसन्न था। मेरी खुशी का कोई अंत न था। जैसे ही मेरे पास कुंभ जाने लायक पैसे हुए, मुझे कुंभ मेले का शुरू होने का इंतजार होने लगा। मैं बहुत ही प्रसन्न था कि मैं कुंभ मेले में गंगा जी का स्नान करूंगा, लेकिन उस समय मेरी पत्नी मां बनने वाली थी। अभी कुछ ही समय पहले की बात है। एक दिन मेरी पत्नी को पड़ोस के किसी घर से मेथी की सब्जी की सुगंध आ गई और उसने उस सब्जी को खाने की इच्छा प्रकट की। मैंने बड़े लोगों से सुना था कि गर्भवती स्त्री की इच्छा को पूरा कर देना चाहिए। मैं सब्जी मांगने उनके घर चला गया और उनसे कहा, बहन जी, क्या आप थोड़ी सी सब्जी मुझको दे सकते हो? मेरी पत्नी गर्भवती है और उसको खाने की इच्छा हो रही है। आप मेरी इतनी सी विनती स्वीकार करें, कृपया मुझे थोड़ी सी सब्जी दे दें। उन बहन ने कहा, हाँ दीनू भैया, हमने मेथी की सब्जी तो बना रखी है। वह बहन हिचकिचाने लग गई और फिर उसने जो कहा उसको सुनकर मैं हैरान रह गया। वो बोली, पर मैं आपको यह सब्जी नहीं दे सकती क्योंकि यह आपको देने लायक नहीं है। मैंने पूछा, क्यों बहन जी, आप ऐसा क्यों कहती हैं? वह बोली, आपको तो पता है हम बहुत ही गरीब हैं और हमने पिछले दो दिन से कुछ भी नहीं खाया। भोजन की कोई व्यवस्था नहीं हो पा रही थी। आपके जो ये भैया हैं वो काफी परेशान हो गए थे।
सबसे कर्जा भी ले लिया था। उनको जब कोई उपाय नहीं मिला तो भोजन के लिए घूमते घूमते शमशान की ओर चले गए। वहां किसी ने मृत्यु के बाद अपने पितरों के निमित्त ये सब्जी रखी हुई थी। ये वहां छिप छिपा कर गए और उधर से ये सब्जी लेकर आ गए। अब आप ही कहो, मैं किस प्रकार ये अशुद्ध और अपवित्र सब्जी दे सकती हूँ? संत कहते हैं, उस दीनू मोची ने फिर बड़े ही भाव विभोर होकर कहा। दीनू बोला, यह सब सुनकर मुझको बहुत ही दुख हुआ कि इस संसार में केवल मैं ही गरीब नहीं हूं जो टका टका जोड़कर कुंभ मेले में जाने को कठिन समझ रहा था। जो लोग अच्छे कपड़ों में दिखते हैं वो भी अपनी मुसीबत से जूझ रहे हैं और किसी से कह भी नहीं सकते। उन्हें भी इस प्रकार के दिन भी देखने को मिलते हैं कि वो खुद और उनके बीवी बच्चे भूख से तड़पते रहते हैं। मुझे बहुत ही दुख हुआ कि हमारे पड़ोस में ऐसे लोग भी रहते हैं और मैं टका टका बचाकर गंगा स्नान करने जा रहा हूँ। उनकी सेवा करना ही मेरा कुंभ मेले जाना है। मैंने जो कुंभ में जाने के लिए रुपए इकट्ठे किए हुए थे वो घर से निकाल कर ले आया और सारे पैसे उस बहन के हाथ में रख दिए। उस दिन मेरा यह जो हृदय है बहुत ही संतुष्ट हो गया। प्रभु जी, उस दिन से मेरे हृदय में आनंद और शांति आने लग गई। मुझे लगा साक्षात प्रभु जी के दर्शन हो गए। मेरा मन भाव विभोर हो गया और मेरे नेत्रों से ना चाहते हुए भी आंसू निकलने लग गए। संत बोले, हाँ, इसीलिए जो मैंने सपना देखा उसमें सभी तीर्थ मिलकर आपकी प्रशंसा कर रहे थे। इसीलिए संतों ने सही कहा है दोस्तों, वैष्णव जन तो तेरे कहिए जो पीर पराई जाने रे, पर दुखे उपकार करे तो मन अभिमान न आने रे। बोलिए श्री राधे कृष्ण भगवान की जय। दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी अपने विचारों सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को उत्तम ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।